डिसेबिलिटी पेंशन है उसको भी हम आ, कहते हैं कि भी उसके अंदर भी थोड़ी पैरिटी लेके आए। इसके अलावा मिलिट्री सर्विस पे हमारे आ, जो सेवा में डिफ़िकल्ट एरियाज़ के अंदर जो आ, सब काम करते हैं, कंधे से कंधा मिला के काम करते हैं, तो उसके लिए मिलिट्री सर्विस पे अलग अलग रैंक की अलग अलग नहीं होनी चाहिए, बराबर सबकी एक जैसी होनी चाहिए। इसके अलावा आ, हम ये कहते हैं कि भाई 80 साल के बाद अब पेंशन को 25 परसेंट इंक्रीज़ कर देते हैं, तो जब ये 80 साल ईयर्स कंप्लीट होने की बजाय 79 ईयर्स जब हो जाते हैं या रनिंग 79 ईयर्स होता है तो उस टाइम पे किया जाना चाहिए, 80वां साल जब चल रहा होता है। इसके अलावा हमारी डिमांड है कि जो एक्स सर्विसमैन कमीशन है वो एक बनाया जाए, जिसके अंदर जैसे S C S T commission है, विमेन कमीशन है, चाइल्ड प्रोटेक्शन का कमीशन है, इस तरह से एक एस एक्स सर्विसमैन कमीशन होना चाहिए जिसके अंदर हम जो हमारे जो रेगुलर मुद्दे हैं हमें हर जगह कोर्ट में ना जाके उन मुद्दों को हम वहाँ पे सुलझाया जा सके हमारा। और क्योंकि हमारे जवान कोई 35 साल में, 37 साल में, 40 साल में रिटायरमेंट आते हैं, तो जैसे बाकी सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज के अंदर 60 साल तक सेवा करने का मौका मिलता है, तो इसमें एक सेकंड करियर ऑप्शन की एक स्कीम ज़रूर आनी चाहिए ताकि उनको अपने जो उनका टैलेंट है, उनकी क्वालिफिकेशंस हैं, एक्सपीरियंस है, उसके हिसाब से उनको दूसरी किसी सर्विस के अंदर मौका दिया जाए ताकि वो 60 साल तक सेवा दे सकें। और इसके साथ ही एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे फौजी भाई जो रिटायर होके आ जाते हैं वो बहुत सारी जगहों पे सिक्योरिटी की एजेंसीज के अंदर काम कर रहे हैं। वो देश के सैनिक जिसने अपनी छाती पे बुलेट्स ली हैं, या देश का सैनिक जिसने बॉर्डर के ऊपर तपती हुई धूप के अंदर जहां पे गर्मी इतनी ज़्यादा होती है डेजर्ट एरिया में कि टैंक के ऊपर हाथ लगा दो तो स्किन उस पर चिपक जा, चिपक जाती है, या हाई ऑल्टीट्यूड एरिया जहां पर ठंड की वजह से माइनस तीस, पैंतीस, चालीस डिग्री टेम्परेचर होता है, वहां आप लोहे के ऊपर हाथ लगा दो तो आपकी स्किन चिपक जाती है। तो जिन लोगों ने ऐसे काम किए हैं, देश के लिए पूरे जज्बे से काम किए हैं, तो उनको किसी के इंडस्ट्रियलिस्ट के पास या किसी के सामने एक सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करते देखना मुझे शर्म की बात लगती है। तो उनको उनके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रोविजन किया था यूपीए सरकार के कार्यकाल में कि 10 परसेंट रिजर्वेशन सभी जगह पे सभी कैटेगरीज के अंदर दिया जाएगा। तो उसके तकरीबन सात लाख बयासी हजार पद खाली पड़े हैं। वो सात लाख बयासी हजार पद अगर तत्काल भर दिए जाएं तो हमारे बहुत से जवानों को, बहुत से सेवानिवृत्त जवानों को फायदा मिलेगा। ये हमारी एक बहुत बड़ी डिमांड है। और इसके बाद हम आ, ये भी कहना चाहते हैं कि एक कोवेनेंट एक्ट होना चाहिए जिसमें सरकार सेवानिवृत्त जवानों के बच्चों की फैमिलीज की, जैसे कि यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर, कनाडा के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर कोवेनेंट एक्ट है जिसके अंदर सरकार की जिम्मेदारी है कि जो अपने सैनिक हैं, पूर्व सैनिक हैं, उनके बच्चों का, परिवारों का ख्याल रखें। तो ये एक नेशनल जिम्मेदारी होनी चाहिए, देश की एक राष्ट्रीय जिम्मेदारी होनी चाहिए कि उनके परिवारों को इज्जत मिले और उनके लिए ठीक से आदर सम्मान हो। और last but not the least, सबसे इंपॉर्टेंट, हमारे देश इस टाइम पे बड़ा यंग एवरेज एज है हमारी, बत्तीस साल की उम्र है। इस बत्तीस साल की उम्र के अंदर हर बच्चे को नौकरी चाहिए और हर ग्रामीण इलाकों के बच्चों की जिम्मे, बच्चों की जो पहला चॉइस हुआ करता था कि मुझे फौज में भर्ती होना है। एक एक फौज की जो भर्ती होती थी उसके अंदर सौ दो सौ वैकेंसीज के लिए पचास पचास साठ साठ हजार बच्चे जो है वो तैयारी करके उसके अंदर कंपीट किया करते थे। तो हमारी सरकार ने देश की सुरक्षा प्रणाली के साथ खिलवाड़ करने का काम किया है और अग्निपथ स्कीम लागू की है जिसके अंदर चार साल के अंदर उसको सेवानिवृत्त कर दिया जाएगा। अगर 18 साल का बच्चा फौज में भर्ती होगा तो 22 साल में वो रिटायर हो जाएगा। तो ये हम तो वन रैंक वन पेंशन मांग रहे हैं, हम ये मांग रहे हैं कि उसको 60 साल तक सेकंड करियर का ऑप्शन दिया जाए। और यहाँ पर देश के बच्चों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है कि चार साल उनको सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट की नौकरी दी जाए, तो जिसमें से चार साल में डेढ़ साल वो ट्रेनिंग करेगा, डेढ़ साल में वो यूनिट के अंदर जाके काम करेगा, तो उसको यूनिट के अंदर उसको पाँच छः साल के जो सर्विस वाले जो जवान होते हैं उनको रंगरूट बोलते हैं कि ये तो रंगरूट है, अभी एक्सपीरियंस नहीं हुआ है। आज हमारा टेक्नोलॉजी वाली फौज है जहाँ पर हमें आर्टिलरी गन्स हैं, computerised electronics, AI based equipment हैं, मिसाइल्स हैं, जैसे कि मैं खुद मिसाइल स्पेशलिस्ट हूँ। तो ऐसे में मुझे लगता है कि अगले सात आठ साल बाद अगर ये अग्निवीर या अग्निवीर रहे या अग्निपथ स्कीम चलती रही तो मुझे नहीं लगता कि देश में कोई मिसाइल का बटन दबाने वाला सुपर स्पेशलिस्ट या स्पेशलिस्ट पाया जाएगा। तो ये देश की सुरक्षा के लिए एक सुरक्षा के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ होगा। इसके साथ एक और जुड़ी हुई चीज़ है कि 2020 से लेके 2022 तक तीन साल रिक्रूटमेंट नहीं हुई है। देश में कोरोना काल की वजह से रिक्रूटमेंट नहीं हुई है। हमारे आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में तकरीबन हर साल पिछहत्तर हजार जवान रिटायर होते हैं और उन पिछहत्तर हजार जवानों के अगेंस्ट हमारी भर्तियां होती हैं। लेकिन तीन साल में ये भर्तियां नहीं हुई तो हमारे जो तीन साल में हमारी सेनाओं की जो कमी हो गई है, स्ट्रेंथ की जो कमी हो गई है, वो तकरीबन दो से सवा दो लाख की कमी हो गई है। और जो अग्निपथ स्कीम है उसके तहत जो भर्ती की जाएगी वो सिर्फ पैंतालीस हजार की होगी। तो इसका मतलब हर साल तीस हजार बच्चे कम लिए जाएंगे, तीस हजार की फौज हर साल कम होती चली जाएगी। तो आप ये उम्मीद लगाइए कि आठ नौ साल के बाद हमारी सेना का जो स्ट्रेंथ है वो कितनी कम हो जाएगी। मेरे हिसाब से जो कैलकुलेशन है उसके हिसाब से आज टोटल मिला के हमारी जो स्ट्रेंथ है वो पंद्रह लाख की आर्मी, एयरफोर्स, नेवी की, उसमें से तकरीबन पाँच लाख हमारी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी आठ साल के बाद। तो हम दस साल दस लाख की फौज रह जाएंगे सिर्फ। तो जब हमारे वेस्टर्न बॉर्डर पाकिस्तान के साथ होस्टाइल है, हमारा ईस्टर्न बॉर्डर लद्दाख से लेके अरुणाचल तक का ढाई हज़ार किलोमीटर का बॉर्डर होस्टाइल है चाइना के साथ, तो हम इस घटी हुई फौज के साथ, कम हुई हुई स्ट्रेंथ के साथ कैसे उनके साथ लड़ाई लड़ेंगे। तो ये एक हमारी देश की सेनाओं के साथ जो उसका फैब्रिक है, उसका सिस्टम है, जो उसके इथोस हैं, उसके साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, तो मैं ये मानता हूं कि मोदी सरकार हमारे देश की डिफेंस फोर्सेस को कमजोर कर रही है, जैसे कि उन्होंने बाकी सभी इंस्टीट्यूशंस को कमजोर करने का काम किया है, तो डिफेंस फोर्सेस को भी कमजोर कर रही है। ये हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे।